भैया अयोध्या के Ram mandir के बारे में आपने खूब सुना होगा और कई लोग वहां पर जाकर भगवान राम की दर्शन भी कर चुके होंगे, लेकिन अब Bihar में बनेगा माता सीता की दुनिया की सबसे बड़ी प्रतिमा और दुनिया की सबसे बड़ी मंदिर। जी हाँ दोस्तों, इसका टेंडर भी निकल चुका है, इसकी भी मैं पूरा प्रूफ दूंगा, इसकी पूरी स्ट्रक्चर सामने आ चुकी है। तो चलिए इस वीडियो में आगे बढ़ते हैं और जानते हैं कि माँ सीता की यह स्टैचू और माँ सीता की यह भव्य मंदिर Bihar के किस जिले में बनेगा और कब तक बनेगा। वीडियो अगर अच्छा लगे वीडियो को लाइक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ऐसी वीडियो के लिए, और हमें फॉलो कीजिए फेसबुक पे और इंस्टाग्राम पे भी। हेलो दोस्तों, मैं अर्जुन और आप देख रहे हैं Patna News. दोस्तों इस वीडियो में सबसे पहले मैं आपको इससे जुड़ी हुई खबर दिखाऊंगा, उसके बाद इस वीडियो में मैं आगे इस मंदिर का और स्टैचू का डिज़ाइन दिखाने वाला हूं और आप सबों के सामने मैं प्रूफ रखूंगा कि इसका टेंडर भी जारी हो चुका है। तो चलिए इस वीडियो में आगे बढ़ते हैं। यहाँ पे सबसे पहले देखिए, माँ जानकी की भव्य मंदिर निर्माण की जल्द होगी घोषणा, पीएम मोदी कर सकते हैं भूमि पूजन। जी हाँ दोस्तों, पीएम मोदी भूमि पूजन इस मंदिर का कर सकते हैं बहुत जल्द। चलिए खबर में आगे क्या कहता है। खबर में लिखा हुआ है कि मध्य प्रदेश के नलखेड़ा स्थित माँ बंगलामुखी सिद्धिपीठ प्रांगण के संत काउंसिलिंग के अध्यक्ष ने कहा है कि वह लंबे समय से सीतामढ़ी में माँ सीता जी की एक सौ इक्यावन फीट ऊंची प्रतिमा के संबंध में कई बार जानकारी दिया है इन्होंने। आपको बता दें कि Bihar के सीतामढ़ी में, जी हाँ दोस्तों, सीतामढ़ी में दुनिया का सबसे बड़ा माँ सीता की स्टैचू बनेगी और मंदिर बनेगी और उस एरिया को पूरा विकसित किया जाएगा। मतलब कि सीतामढ़ी को आने वाले समय में विकसित कर दिया जाएगा। तो जो लोग भी सीतामढ़ी से वो कमेंट करें। इससे जुड़ी हुई और भी खबर है, आप पढ़ सकते हैं स्क्रीनशॉट लेके, आपके लिए मैं पढ़ के बता देता हूँ। इस नियमित भूमि उपलब्ध कराने को लेकर भी बातचीत हुई है और भूमि भी ऑलमोस्ट उपलब्ध हो चुकी है। तो यह है खबर, आप स्क्रीनशॉट लेकर खबर को अच्छी तरीके से पढ़ सकते हैं, क्योंकि वीडियो लंबी हो जाएगी इसलिए मैं खबर को पूरी तरीके से नहीं पढ़ पाऊंगा। सबसे पहले हम चलिए आगे बढ़ते हैं, इसके डिज़ाइन और रूपरेखा पे एक नज़र डालते हैं। देखिए सबसे पहले तो ये पूरा डिज़ाइन होगा मंदिर के ऑलमोस्ट प्रांगण का, ठीक है। ये एक थ्री डी मॉडल है। यहाँ पे माँ सीता की एक स्टैचू होगी, इतनी बड़ी स्टैचू होगी कि देखिए इसके पास जो मंदिर है ये बहुत छोटा इस स्टैचू के सामने लग रहा है। मोटे तौर पे बताया जा रहा है कि करीब करीब ढाई सौ फीट का या ऐसा ही कुछ बताया जा रहा है कि प्रतिमा होगी। इसकी पूरी जानकारी मेरे पास अभी नहीं है, लेकिन बहुत बड़ा ये प्रतिमा माँ सीता की बनेगी। इसके साथ साथ आप देखिए इस बीच में एक तालाब होगा, ये तालाब है बीच में, इधर भी तालाब होगा और इधर भी तालाब होगा। ये पूरा एरिया ग्रीन होगा, ग्रीन फील्ड एरिया होगा, ठीक है।
और इसके साथ साथ यहाँ पे देखिए कई छोटे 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 मंदिर हैं। ये सारे मंदिर होंगे ताकि यहाँ पे लोग आकर पूजा अर्चना कर सके। इसके साथ साथ यहाँ पे बैठने की जगह होगी, तो बहुत सारा चीज़ है। स्नान घर होगा, यहाँ पे रुकने की जगह होगी, कई होटल्स और रेस्टोरेंट होंगे। चलिए आगे आप इसके स्ट्रक्चर पे बढ़ते हैं। आगे स्ट्रक्चर देखिए कि एंट्री गेट कितना भव्य होगा। ये है एंट्री गेट, यहाँ से आप एंट्री कर पाओगे इस माँ सीता की मंदिर में, जहाँ पे कई मंदिर होंगे और स्टैचू भी होंगे। ये देखिए ये एंट्री गेट होगा, तो ये बहुत ही भव्य मंदिर होगा। और आगे भी अगर इसके स्ट्रक्चर में नज़र डालें तो ये देखिए काफ़ी बारीक तरीके से यहाँ पे बताया गया कि क्या-क्या होगा। देखिए लोग आएंगे घूमने तो कार पार्किंग की भी जगह होनी चाहिए और बस पार्किंग की, नहीं तो जाम लग जाएगी। तो इसके लिए भी पूरा व्यवस्था किया गया है। यहाँ पे देखिए कार पार्किंग की पूरी व्यवस्था की गई है। इसके अलावा आप और भी देखिए कि इधर ये मंदिर का प्रांगण है और इधर ग्रीन एरिया है, पार्क की भी होगा। आगे आप स्लाइड में आपको मैं दिखाऊंगा कि पार्क वार्क की भी व्यवस्था की गई है। आगे के स्लाइड में आप यहाँ पे देखिए इस मंदिर के और भी चीज़ें, जैसा कि पिछले आपको स्लाइड में दिखाया था कि यहाँ पे कार पार्किंग और बस पार्किंग होगी। ये होगा ऐसी घूमने और बैठने के लिए लोगों के लिए जगह होगा। ये सारा पार्क एरिया होगा, यहाँ पर भी ये पार्क एरिया होगा, ग्रीन एरिया, ये साइड भी ग्रीन और पार्क एरिया होगा। यहाँ पे माँ सीता की स्टैचू होगी। ये पूरा एरिया गोलाकार होगा और बीच में बैठने की जगह होगी, पूजा करने की जगह होगी भक्तों के लिए, ये सारा होगा। यहाँ पे ये पार्क एरिया होगा। इसके साथ साथ ये जितना ये फ्री एरिया है यहाँ पे रेस्टोरेंट होटल्स को डेवलप किया जाएगा। तो इस प्रकार का पूरा योजना है। तो इसके साथ साथ चलिए अब यहाँ पे ये देखिए कि Bihar एक इंस्टाग्राम पेज है, उन्होंने लिखा है कि कैबिनेट से भी इसकी अप्रूवल मिल चुके हैं। ठीक है, यहाँ पे देखिए कि कैबिनेट निर्णय सीतामढ़ी में पुनौरा धाम में जानकी जन्मभूमि मंदिर के आसपास पर्यटक विकास एवं आधारभूत संरचना के लिए 50 एकड़ भूमि का अधिग्रहण की सैद्धांतिक मंजूरी मिली है। मतलब कि जमीन अधिग्रहण इसलिए किया जाएगा ताकि यह मंदिर और भी भव्य दिख सके। इसमें जो भी स्लाइड है मैं वो आपको दिखाया हूँ। तो इससे होगा क्या, इसके साथ साथ सीतामढ़ी से सीधा अयोध्या के बीच कई ट्रेनें चलाई जाएगी ताकि सीतामढ़ी से अयोध्या के बीच रोड कनेक्टिविटी और ट्रेन की कनेक्टिविटी बेहतर हो पाएगी, क्योंकि दोनों तीर्थ स्थल बहुत ही ज़्यादा एक दूसरे से जुड़ा हुआ है। तो ऐसा करना बहुत ही ज़रूरी है। चलिए आगे अब हम आपको दिखाते हैं कि इसका टेंडर जारी हुआ है कि नहीं, वो एकदम बिल्कुल प्रूफ के साथ। ये मेरे सामने है एक पेपर का कटिंग, आप ध्यान से इसको आप स्क्रीनशॉट भी ले सकते हो। ध्यान से आप देखते जाइए कि यहाँ पे लिखा हुआ है tender is the invited for the eligible development of the, देखिए यहाँ पे लिखा हुआ है पुरैना धाम टेम्पल सीतामढ़ी। इस चीज़ पे गौर कीजिए क्योंकि इसी चीज़ का ये टेंडर निकला है, तो आप समझ सकते हैं। यहाँ पे डेवलपमेंट ऑफ पुरैना धाम टेम्पल का देखिए इतना पैसे एलोकेट किया गया है, फोर, फाइव, ये अलग-अलग फेज में आप इस चीज़ को मैं टेक्निकल तौर पे नहीं उतना समझ पा रहा हूँ। जो लोग भी टेक्निकल तौर पे समझ पा रहे हैं इसका स्क्रीनशॉट लेकर आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताइएगा। तो इसका री टेंडर का प्रक्रिया इनवाइट कर दिया गया है, तो बहुत जल्द ही यहाँ पे देखिए Bihar state tourism development corporation का ये एक स्क्रीनशॉट है, तो बहुत जल्दी इसका निर्माण भी शुरू होगा। इससे होगा कि Bihar में आपको एक टूरिज़्म का इकोसिस्टम बनेगा। इससे उत्तर प्रदेश से जो भी लोग उत्तर प्रदेश के अयोध्या में जाएंगे Ram mandir का दर्शन करने, वहाँ से सीधी एक ट्रेन होगी, वो सीधा सीता माँ की इस पवित्र जन्मभूमि Sitamarhi आएंगे और माँ सीता के दर्शन भी करेंगे। तो ऐसे में धार्मिक तौर पे बहुत ज़्यादा महत्व है राम जी और सीता जी। तो ऐसे में ये दोनों तीर्थ स्थल का भ्रमण भक्त लोग कर पाएंगे और एक बेहतर इंफ्रास्ट्रक्चर के साथ। तो इसी प्रकार इसका डेवलपमेंट होगा, इसकी भव्यता, इसकी खूबसूरती बहुत ही मज़ेदार है। तो Ram mandir की तरह ही इसका भी एक भव्य मंदिर जल्द ही बनेगा, जैसा कि आप देख सकते हैं। तो आपको क्या लगता है कि कब तक इसका निर्माण होगा? और अगर आपको लगता है कि अगर आप Sitamarhi से हैं और इससे जुड़ी कोई अपडेट है तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में फटाफट बताएं। आप मेरे से कोई भी क्वेश्चन कर सकते हैं, आप मुझे इंस्टाग्राम पे फॉलो कर सकते हैं Patna News लाइव, तो आप मुझे फॉलो कर लें। आज के लिए इतना ही, तब तक के लिए आप अपना ख्याल रखिए, धन्यवाद।